Hello everyone, I hope you guys are doing absolutely fine. My name is Sandhya Sharma and today we are going to discuss about rheumatic uh, heart disease part 2, जिसमें हम rheumatic pancarditis की बात करेंगे। Pancarditis means all the three layers of heart are involved, ठीक है, पैन। तो पिछली पार्ट में हमने एनिचोसेल, एश ऑफ बॉडीज़ के बारे में बात की थी, जो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। अगर आपको वो नहीं आती है तो ये पार्ट देखने का कोई फ़ायदा नहीं है, तो आप प्लीज़ उससे पहले जाके देखिए, आपको अच्छे से समझ आ जाए तभी यहाँ पे इस वीडियो को कंटिन्यू कीजिएगा। तो गाइज़ पेनकार्डाइटिस में ऑब्वियसली हम अंदर से बाहर की तरफ शुरू करेंगे, तो हम फिर पहले एंडोकार्डियम, फिर हम मायोकार्डियम और फिर हम पेरिकार्डियम की बात करेंगे। तो पहले एंडोकार्डियम की बात करते हैं। तो एंडोकार्डियम में जो है दो टाइप की इन्वॉल्वमेंट होगी, जिसमें म्यूरल और वेल्वुलर इन्वॉल्वमेंट होगी। वेल्वुलर ऑब्वियसली ये जो वॉल्स हैं इनकी आ, का इनकी जो लेयर्स है इनकी इन्वॉल्व होगी, इन्वॉल्वमेंट होगी, और बाकी जो ये अंदर वाली जो विसरा को बाकी विसरा को कनेक्ट कर रही है उसकी इन्वॉल्वमेंट होगी। तो सबसे पहले हम वेल्वुलाइटिस की बात करते हैं, इन्फ्लेमेशन ऑफ द वॉल्स। तो बेसिकली क्या हो रहा है, जब आपको रूमेटिक हार्ट डिजीज़ हो गया है, अब आपके एनिस्टोसेल एश ऑफ बॉडी जो है आपके हार्ट में कलेक्ट होना शुरू हो गया, तो वॉल्स में इन्वॉल्वमेंट कैसे होगा? यहाँ पे जो छोटे छोटे आपको येलो कलर के दिख रहे होंगे स्पॉट्स, ये वेजिटेशंस है। ये यहाँ पे वेजिटेशंस होना शुरू हो जाएगी एंडोकार्डियम के अंदर, जिसको हम वेरुके बोलते हैं, वेरुके या वॉटी वेजिटेशन हम इसको बोलते हैं। ये काफ़ी टाइनी है, आपको देख के पता चल रहा होगा, काफ़ी टाइनी है और एक दूसरे से काफ़ी अडेयर्ड है, अटैच्ड है, और इवन वॉल्व से भी काफ़ी अटैच्ड है कि ये निकल के यहाँ से एम्बोलाई फॉर्म नहीं करेंगे, इतने ज़्यादा अटैच्ड है। और क्योंकि ये इससे अटैच्ड है, वॉल से पूरी तरह से कवर कर रहे हैं, तो वॉल जो स्मूथ है वो कैसी अपीयर होती है, रफ अपीयर होती है वेल्वुलाइटिस के केस में, जो एंडोकार्डियम की बात कर रहे हैं हम। आप अगर देख पा रहे हैं तो मैंने यहाँ भी वेजिटेशंस बनाए हैं, यहाँ पे भी वेजिटेशंस बनाए हैं, तो इससे आपको पता चल रहा होगा कि सारे ही वॉल्स इन्वॉल्व इन्वॉल्व है यहाँ पे। तो इसमें ऑर्डर कैसा है, सबसे ज़्यादा मिट्रल वॉल्व इन्वॉल्व है, उसके बाद एओर्टिक वॉल्व इन्वॉल्व है, फिर आपकी ट्राइकस्पिड और फिर आपकी पल्मोनरी। मिट्रल वॉल्व क्यों ज़्यादा इंपॉर्टेंट है? क्योंकि जो आपका लेफ्ट एट्रियम है और जो लेफ्ट वेंट्रिकल है, लेफ्ट हार्ट बेसिकली आपको बहुत ज़्यादा स्ट्रेस देना पड़ता है लेफ्ट हार्ट में, क्योंकि ये अयोटा जो क्या है पूरी बॉडी में आपको खून लेके जा रहा है, ठीक है। तो सबसे ज़्यादा इन्वॉल्व कौन सी वॉल्स है हमारी, मिट्रल वॉल्व और एओर्टिक वॉल्व। मिट्रल तो होनी ही होनी है, ऐसा है इसमें एंडोकार्डाइटिस के केस में।
जो वेरिकेज हमने बात की थी वेरिका या वॉटी वेजिटेशंस की, वो एक्यूट केसेस में है। स्पेशली जो यहाँ पे आपका क्लोज हो रही है ना वॉल, यहाँ पे ज़्यादा होता है ये। क्रॉनिक में क्या होगा, अभी वेजिटेशन ऐसी ही रहेगी, खुलने और बंद होने में वॉल्स की दिक्कत हो जाएगी, तो यहाँ पे परमानेंट डिफॉर्मिटी आ जाएगी वॉल्स में, और 98% केसेस में मिट्रल वॉल में ज़्यादा डिफॉर्मिटी आती है। तो जो 98% जो आपकी मिट्रल वॉल इन्वॉल्व है वो उसकी डिफॉर्मिटी ऐसी हो जाएगी कुछ बटन होल डिफॉर्मिटी या फिश माउथ डिफॉर्मिटी, इसके चारों तरफ जो है आपकी वेजिटेशन हो जाएंगी। और जो बेसिकली जो कमीशर्स है, बेसिकली जो साइड के पोर्शंस है ये कैसे हो जाएंगे, शॉर्ट हो जाएंगे, ठीक है, आपके कॉर्डे टेंडिनेज शॉर्ट हो जाएंगे और कैल्सिफिकेशन हो, हो जाती है क्रॉनिक केसेस में। ओके, सो हमें देखने को क्या मिलेगा, जो एक्यूट स्टेज है उसमें ऑब्वियसली अब इन्फ्लेमेशन हुई है शुरू शुरू में, तो उसमें इन्फ्लेमेटरी चेंजेस आएंगे, आपके लिम्फोसाइट्स आएंगे, प्लाज्मा सेल आएंगे, हिस्टोसाइट्स आएंगे, ठीक है, एनएचओ सेल आएंगे, एश ऑफ बॉडीज आएंगी। अब जब वो एक्यूट स्टेज किस में कन्वर्ट हो जाती है क्रॉनिक में, तो आपकी वॉल्स जो है, डिफेंस है वॉल्स का, तो वो परमानेंट थिक हो जाएंगी और इसमें जो है आपकी एश ऑफ बॉडीज देखने को रेयरली मिलती हैं। और रूमेटिक म्यूरल एंडोकार्डाइटिस का एक बहुत इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट साइन है जिसको हम कहते हैं मैककैलम्स पैच। मैककैलम्स पैच बेसिकली क्या है कि एक मैप लाइक एरिया बन गया है, थिकनिंग हो गई है एंडोकार्डियम की। तो ये बेसिकली कहाँ पे देखने को मिल रहा है, ये आपका मैककैलम पैच है, ये आपका लेफ्ट एट्रियम में जो पोस्टीरियर वॉल्व है, जो मिट्रल वॉल्व के ऊपर वाली जो वॉल है वहाँ पे लेफ्ट एट्रियम में ये देखने को मिलता है मैककैलम पैच। ये आपको याद रखना पड़ेगा और ये लिखना पड़ेगा आपको एग्जाम पे, बहुत इंपॉर्टेंट है ये। अब हम बात करते हैं मायोकार्डाइटिस की। एंडोकार्डियम की बात होगी, अब हम बाहर की तरफ आ रहे हैं तो हम मायोकार्डियम की बात करते हैं। सबसे ज़्यादा लार्ज जो एंडोकार्डाइटिस ही था, अब मायोकार्डाइटिस आपके लिए बहुत आसान हो जाएगा पढ़ना। नॉर्मली यूजुअली शुरू की इन्फ्लेमेशन में मायोकार्डियम जो है सॉफ्ट होता है, फ्लैबी होता है, उसके बाद वहाँ पे नेक्रोसिस देखने को मिल जाएगी और उसके बाद एश ऑफ बॉडीज़, इसका करेक्टरिस्टिक यहाँ पे एश ऑफ बॉडीज़ है देखने को मिलेगा। और आपके जो इन्फ्लेमेटरी सेल्स है, लिम्फोसाइट्स है, प्लाज्मा सेल्स है, न्यूट्रोफिल्स है, वो सब भी इसमें देखने को आपको मिल जाएंगे। आ, ये ऑब्वियसली लेफ्ट एट्रियम और लेफ्ट वेंट्रिकल को ज़्यादा अफेक्ट करेगा क्योंकि लेफ्ट हार्ट पे आपका ज़्यादा स्ट्रेन जा रहा है। Okay, so last one is pericarditis. Pericardium आपको पता तो होते हैं, विसरल होता है और पेराइटल होता है, ठीक है। तो अब यहाँ पे पेरिकार्डियम में मोस्ट प्रोबेबली और मोस्ट इम्पॉर्टेंटली जो साइन है वो फाइब्रस लेयर जो डिपॉजिट हो जाती है, फिब्रिन जो भी डिपॉजिट हो जाते हैं वो है, ये आपकी फिब्रिनस लेयर है, इसके अंदर आपको इडीमा देखने को मिल जाएगा। ये आपका मिट्रल वॉल्व है पूरा, ठीक है, ऊपर से ही लेफ्ट एट्रियम है, ये लेफ्ट वेंट्रिकुलर है और ये बीच में आपका क्या है, मिट्रल वॉल्व है। यहाँ पे ये सेल्स है, मोनोन्यूक्लियर सेल्स हैं, ये अंदर इडीमा और ये साइड में क्या है आपका फिब्रिन प्लेटलेट थ्रोम्बाई, ठीक है। और यहाँ पे बहुत सारी क्या हो सकती है, कंजेशन हो रखी है यहाँ पे।
ठीक है? तो फिब्रिन डिपॉजिट हो जाएँगे क्योंकि वो बॉडी का डिफेंस मैकेनिज्म, बॉडी अपने आप को स्ट्रांग बना रही है, ठीक है? तो और यूजुअली क्या होता है, अगर इसको टाइमली अगर ये हील नहीं हो पा रहा है तो पैराइटल और जो विसरल प्लूरा है वो एक दूसरे से सेपरेट हो जाएँगे और वो ब्रेड बटर अपीयरेंस देगा। ऐसा लगता है जैसे ब्रेड पे किसी ने बटर लगा दिया है, थोड़ा सा रफ सा हो जाएगा वो एरिया। ऑब्वियसली अब इसमें भी क्या देखने को मिलेगा, आपके इन्फ्लेमेटरी सेल्स मिलेंगे, लिम्फोसाइट मिलेंगे, प्लाज्मा सेल्स मिलेंगे, आपके हिस्टोसाइट्स मिलेंगे, न्यूट्रोफिल्स मिलेंगे और एशॉफ बॉडीज देखने को मिल सकती हैं लेटर स्टेजेस में, और फाइब्रोसिस और फिब्रिन तो आपको देखने को इसमें मिलेगा ही पेरिकार्डियम में। तो ये टॉपिक बहुत ही छोटा था। प्रीवियस वीडियो को मिला के आप इसे ढंग से तैयार कर सकते हैं अपने एग्जामिनेशंस के लिए। I hope आप लोगों को समझ आया होगा। Thank you so much for supporting me throughout the years I have been on uh, YouTube. Uh, we have completed the 1K subscribers on YouTube. Thank you so much for watching. Uh, आप लोगों का साथ ऐसा ही बना रहे। Do follow me on Instagram. Thank you so much for subscribing the channel. Bye bye for now. Bye.